नमस्कार दोस्तों, BPCL के लास्ट वीडियो के अंदर मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया था कि स्टॉक के अंदर एक बहुत बड़ा breakout हो रहा है और आने वाले टाइम पर इसमें एक बहुत बड़े टारगेट्स हमको अचीव होते हुए नजर आ सकते हैं। एंड पिछले एक दो हफ्तों से स्टॉक में थोड़ी बहुत गिरावट हमको देखने को मिली, लेकिन फिर से स्टॉक के अंदर अभी तेजी होती हुई नजर आ रही है। तो दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने इसमें फ्रेश बाइंग नहीं की और अगर आप करना चाहते हो एंड दोस्तों आगे इसके क्या टारगेट्स हो सकते हैं उस पर इस वीडियो के अंदर हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ वो सबसे पहले आपको मिल पाए। एंड दोस्तों एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। हमने फ्री लाइव स्टॉक मार्केट की लाइव क्लासेस स्टार्ट की है। एंड दोस्तों मैं आपसे कोई भी पैसा चार्ज नहीं कर रहा हूँ इन क्लासेस के लिए। तो अगर आप स्टॉक मार्केट को डिटेल में सीखना चाहते हो, मार्केट को अच्छे से समझना चाहते हो, तो दोस्तों आप नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे WhatsApp Number मिल जाएंगे, तो आप हमें व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो क्लासेस की ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए और कंप्लीटली फ्री में ज्वाइन करने के लिए। इसके अलावा एंड में आपको एक वीडियो देखने को मिलेगा, डिटेल वीडियो, उस वीडियो को देख लीजिएगा तो आपको क्लासेस से रिलेटेड और भी चीज़ें यहाँ पर समझ आ जाएगी। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की करते हैं हम शुरुआत। दोस्तों BPCL के लास्ट वीडियो के अंदर मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया था कि यहाँ पर स्टॉक के अंदर जो सबसे बड़ा breakout हमको देखने को मिला था, एक लंबे समय बाद दो सौ पिचहत्तर या दो सौ तिहत्तर का यहाँ पर एक बहुत बड़ा breakout स्टॉक के अंदर होता हुआ हमको नजर आया इस लेवल पर, ठीक है। उसके बाद देखोगे उसके ये breakout होने के बाद एक लंबे समय से स्टॉक थोड़ी बहुत, अ, कुछ समय के लिए साइडवेज रहा है एंड अभी फिर से इसमें तेजी होती हुई नजर आ रही है, ठीक है। एंड दोस्तों यहाँ पर लास्ट जो आप देख रहे हो एक breakout हमको इस लेवल पर देखने को मिला था, ये लेवल था कहीं ना कहीं आपका दो सौ, अ, सत्तावन का लेवल, ठीक है, सॉरी तीन सौ सत्तावन का लेवल ये था। और मैंने आपको बत-, मैंने आपको जो breakout लेवल बताया था इसको तीन सौ साठ के ऊपर, मैंने आपको ये बताया था कि तीन सौ साठ के ऊपर प्राइस निकलती है तो फिर हम इसमें एंट्री के लिए प्लान कर सकते हैं, स्टॉक के अंदर एक फास्ट मोमेंटम देखने को मिलेगा, ठीक है। इस हफ्ते के अंदर, अ, पिछले दो हफ्तों के बीच में मैंने ये वीडियो इस हफ्ते के बाद यहाँ पर पोस्ट किया था। उसके बाद हुआ क्या स्टॉक में पहले समझ लो। उसके बाद थोड़ी सी गिरावट हुई और बहुत सारे लोग कमेंट करने लगे कि सर आपने बताया स्टॉक में गिरावट होने लगी, आप तो बोल रहे थे तेजी होगी। तो दोस्तों हुआ क्या है, मैंने आपको एग्जैक्टली लेवल बताया था तीन सौ साठ का लेवल। ये तीन सौ साठ का लेवल जब तक क्रॉस नहीं करेगा तब तक तेजी नहीं होगी, ये चीज़ भी मैंने आपको बताई थी। एंड फाइनली दोस्तों देखोगे दो हफ्ते वेट करने के बाद फिर से स्टॉक में तेजी होती हुई नजर आ रही है और फिर से कहीं ना कहीं तीन सौ साठ के ऊपर प्राइस ऑलमोस्ट निकलती हुई नजर आ जाएगी। अभी करंट प्राइस की बात करूं तीन सौ तिरपन की प्राइस इसकी चल रही है फिलहाल। एंड ये प्राइस आपको फिर से वेट करना है तीन सौ साठ के ऊपर। अगर स्टॉक तीन सौ साठ के ऊपर निकलता है तो कहीं ना कहीं स्टॉक के अंदर आपको एक फास्ट मोमेंटम देखने को मिलेगा, ठीक है। अब मैं बात करूं यहाँ पर टारगेट्स की, तो लास्ट टाइम जो टारगेट्स मैंने आपको बता के रखे थे वो सेम टारगेट मैं आपको एक्सप्लेन कर लेता हूँ। एंड एक बार छोटे टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं, छोटे टाइम फ्रेम पर क्या चल रहा है। देखो यहाँ पर देखोगे एक शार्प तेजी हमको होती हुई स्पीड में यहाँ पर देखने को मिली, ठीक है। तो हमको वेट क्या करना है, तीन सौ साठ का लेवल, तीन सौ साठ के ऊपर निकलेगा तो एक अच्छा खासा मोमेंटम स्टॉक के अंदर हमको देखने को मिलेगा। एंड उसके बाद जो हमारा टारगेट्स क्या रहने वाले हैं, जो एक फर्स्ट टारगेट रहेगा वो चार सौ के आसपास, ठीक है। ऑलरेडी मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, फर्स्ट टारगेट रहने वाला है 435, 435 के आसपास। ये लेवल मार्क करके रख लो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। अगर इस लेवल को हिट करने के बाद गिरावट आती है तो कहीं ना कहीं आप प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर कर सकते हो या कुछ क्वांटिटी में यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। बाकी अगर यहाँ से ये कंटिन्यू करता है तो नेक्स्ट बड़ा टारगेट इसका 500 आपको बहुत जल्दी ये स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकता है, ठीक है। बहुत ही ईजी ईजी ट्रेड रहने वाला है और बहुत आसानी से। लगभग मैं बात करूँ यहाँ पर प्रॉफिट की तो कितने परसेंटेज परसेंटेज वाइज देखें तो कितना प्रॉफिट ये हमारा बन रहा है, तो लगभग आप देख सकते हो 40% का टारगेट हम स्टॉक के अंदर लेके चल रहे हैं स्टॉक के अंदर, ठीक है। तो इतना टारगेट हम लेके चलेंगे। अब मैं बात करूं यहाँ पर रिसेंट में अगर शॉर्ट टर्म में अगर फ्रेश बाइंग करें और आपको छोटा स्टॉप लॉस भी लगाना है स्टॉक के अंदर, तो कहाँ पर स्टॉप लॉस हम प्लान कर सकते हैं। देखो रिसेंट में एक stop loss major stop loss हो सकता है इस स्विंग लो के आसपास, यानी कहीं ना कहीं 320 का लेवल, ठीक है। अगर जो एकदम जेन्युइन स्टॉप लॉस लगाना चाहते हैं वो 320 के आसपास रख सकते हैं। अगर 320 के प्राइस नीचे जाती है तो कहीं ना कहीं आप अपना स्टॉप लॉस ले सकते हो। अदरवाइज इस हफ्ते का लो, इस हफ्ते का लो कहां पर होगा, यहां पर तीन सौ 335 के आसपास, ठीक है। अगर 335 का भी लो स्टॉक फिर से अगर ब्रेक करता है तो कहीं ना कहीं यहाँ से सेलिंग देखने को मिल सकती है, या फिर स्टॉक नीचे की तरफ करेक्शन कर सकता है या होल्ड कर सकता है। तो 335 एक छोटा स्टॉप लॉस रहेगा, 320 एक मेजर स्टॉप लॉस रहने वाला है और ऊपर में मैं टारगेट आपको बता चुका हूँ, ठीक है दोस्तों। I hope कि कुछ ना कुछ चीज़ें आपको डिटेल में समझ आएगी। बाकी डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया था इसके ऊपर लास्ट पिछले दो हफ्तों पहले, तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हो, उसमें मैंने अच्छे से और भी ज़्यादा चीज़ें एक्सप्लेन करी थी। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कॉमेंट करके जरूर बताना। अगर आप लोगों ने स्टॉक को खरीद के रखा है तो कौन सी प्राइस पे खरीदा वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। एंड दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड इस एंड वाले वीडियो को आप डिटेल में देख लो क्लासेस की ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए।